सातवीं के चौथे पाठ का नाम है Dehat aur shahar, जो पृष्ठ क्रमांक नौ में दिया हुआ है। Dehat aur shahar, इसे अभिषेक पांडे इन्होंने लिखा है। प्रस्तुत पत्रों में लेखक ने Dehat aur shahar के अपने सुख दुख एवं बढ़ती हुई जनसंख्या के अभिशाप पर अनेक सुझाव दिए हुए हैं। प्रिय मित्र शहर, नमस्कार। दिनांक एक अगस्त 2017। कल तुमसे बात हुई, मेरे सुख दुख के संबंध में पूछा, धन्यवाद। बहुत सारी बातें मन में हैं, सब कुछ दूरध्वनि पर कहना मुश्किल है, सोचा पत्र ही लिखूं। अब मैं अपना दुखड़ा क्या रोऊं। चलिए इस बार कुछ अच्छी बातें भी तुम्हें साझा करता हूँ। डिजिटल क्रांति का थोड़ा असर हमारे गांव में भी दिखाई पड़ने लगा है। मोबाइल के माध्यम से नित नवीन सूचनाएं हम तक पहुँचने लगी है। स्वच्छ ग्राम स्वस्थ ग्राम परियोजना घर घर तक पहुँच गई है। ग्रामजन भी शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, खेती के नवीन औजारों और आधुनिक खेती के पद्धतियों का थोड़ा थोड़ा जानने लगे हैं। घर घर में शौचालय जैसी सुविधा के प्रति लोग जागरूक हो रहे हैं। यह पत्र Dehat ने शहर को लिखा है, जिसमें Dehat शहर से कह रहा है कि डिजिटल क्रांति का थोड़ा असर गांव में भी हो रहा है और नई सुविधाओं के प्रति लोग जागरूक होकर उसे उपयोग में भी ला रहे हैं। दूसरा परिच्छेद। हालांकि कुछ परेशानियां अब भी वहीं की वही है। पीने का पानी लाने के लिए दूर दूर तक जाना पड़ता है। मेरे यहाँ विद्यालय तो है, पर उनमें आवश्यक सुविधाएं नहीं है। महाविद्यालय तो हमारे गांव से बहुत दूर है। तुम्हारे बारे में सोचता हूँ तो लगता है कि तुम्हारे पास अत्याधुनिक और अच्छी सुविधाएं विकसित टेक्निक है। तुम्हारी दिन दुनी रात चौगुनी उन्नति हो रही है। तुम कितने सुखी हो। यातायात के आधुनिक साधन, पक्की चौड़ी सड़कें, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल और 24 घंटे बिजली की सुविधा तुम्हारे शान में चार चांद लगा देती है। कभी कभी मन बहुत उदास हो जाता है। एक ज़माना था जब मेरे यहाँ बहुत खुशहाली थी, चारों तरफ हरियाली थी, पर अब पहले जैसी रौनक नहीं है। मैं असुविधा, बेरोजगारी, आपसी झगड़े, गुटबाजी, अशांति जैसी समस्याओं से घिरता जा रहा हूँ। यहाँ के कुछ अशिक्षित और अल्पशिक्षित लोग परिवार कल्याण के प्रति आज भी उदासीन हैं। जनसंख्या भी बढ़ रही है, उनके लिए यहाँ काम धंधा नहीं है।
दूसरे परिच्छेद में Dehat अपनी तुलना shahar से कर रहा है। वह shahar से कह रहा है कि अत्याधुनिक साधन, पक्की चौड़ी सड़कें, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल और 24 घंटे बिजली की सुविधा तुम्हारे शान में चार चाँद लगा देती है। गाँव अपना हाल बता रहा है कि पहले यहाँ भी चारों ओर खुशहाली थी, लेकिन असुविधा, बेरोजगारी, आपसी झगड़े के कारण यहाँ गाँव में परेशानियाँ बढ़ चुकी है और गाँव में बढ़ती जनसंख्या को देखते हुए लोगों के लिए काम धंधा भी नहीं है। तीसरा परिच्छेद, रोजगार की तलाश में लोग shahar जा रहे हैं, यहाँ काम के लिए मजदूर नहीं मिल रहे हैं। शहरी चमक दमक और आधुनिक सुविधाओं की ओर आकर्षित होकर लोग मुझे अकेला छोड़कर तुम्हारी ओर दौड़ रहे हैं। यहाँ स्वास्थ्य सुविधाएँ भी नहीं है, बीमारियाँ हैं पर पर्याप्त मात्रा में सुसज्ज और अच्छे अस्पताल नहीं हैं। लोगों को ठीक समय पर दवा नहीं मिल पाती है। मेरा परिवार टूट सा रहा है। बताइए मैं क्या करूँ? तुम्हारा मित्र Dehat। इस परिच्छेद में Dehat shahar से कह रहा है कि तुम्हारे आधुनिक साधनों की वजह से गाँव के लोग shahar की ओर आकर्षित हो रहे हैं और वे shahar जा रहे हैं। वे रोजगार की तलाश में shahar जाते हैं, जिस कारण से यहाँ गाँव में मजदूर भी नहीं मिल रहे हैं। Dehat shahar से कह रहा है कि यहाँ गाँव में पहले जैसा कुछ भी नहीं रहा है। सभी लोग shahar की ओर जा रहे हैं, जिस कारण मेरा परिवार टूट सा रहा है और मैं बिल्कुल अकेला पड़ गया हूँ। दूसरा पत्र shahar ने Dehat को लिखा है। प्रिय मित्र Dehat, नमस्कार। दिनांक 15 अगस्त 2017। आज स्वतंत्रता दिवस है। इस उपलक्ष्य में हार्दिक बधाई। पत्र मिला। तुम्हारी प्रगति के बारे में जानकर खुशी हुई। मित्र, परिवर्तन सृष्टि का नियम है। भला तुम्हारी स्थिति क्यों ना बदलती? धीरे धीरे और भी विकास होगा। धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सिंचे सौ घड़ा ऋतु आए फल होए। इस पत्र में shahar Dehat से कह रहा है कि परिवर्तन सृष्टि का नियम है और हर चीज़ों में परिवर्तन होना आवश्यक है। इन दो पंक्तियों के माध्यम से shahar Dehat से कह रहा कि हे मन, धीरज रख, हर काम धीरे धीरे होता है। माली भले ही पौधों में कितना ही पानी क्यों न डाले, वृक्ष पर फल तभी आते हैं जब उस फल का मौसम आता है। माना कि कुछ परेशानियाँ हैं, वहाँ के परिवार तेज़ी से मेरे यहाँ आ रहे हैं, परंतु यहाँ आकर भी सब कहाँ सुखी है, चिराग तले अंधेरा है। जिन बस्तियों में, जिन हालातों में वे रहते हैं, तुम सुनोगे तो और बेचैन और व्यथित हो जाओगे। मेरे यहाँ की दिन ब दिन बढ़ती भीड़ से मैं परेशान हो उठा हूँ। जिस चमक दमक की तुम बात कर रहे हो वह सबको कहाँ उपलब्ध है। तुम्हारे यहाँ से जो यहाँ आते हैं कई बार बाद में पछताते भी है।
शहर देहात से कह रहा है कि लोग उत्सुक होकर यहाँ काम धंधा करने के लिए आ तो जाते हैं, लेकिन जिन हालातों में वो यहाँ रहते हैं, यह सुनकर तुम दंग हो जाओगे। यहाँ दिन ब दिन लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिस कारण शहर में भीड़ भी बढ़ रही है और कई लोग तो यहाँ आकर पछताते भी है। दूसरा परिच्छेद, मैं चाहता हूँ कि तुम अपने लोगों को समय रहते अपना महत्व समझाओ। छोटा परिवार, सुखी परिवार की बात अब उनकी समझ में आ जानी चाहिए। तुम उन्हें बुराइयों से दूर रखकर विभिन्न व्यावसायिक कौशलों, कंप्यूटर संबंधित जानकारी विकसित करने की तरफ़ ध्यान दो। खेल तो ग्रामीण जीवन की आत्मा है। दौड़ना, तैरना, पेड़ पर चढ़ना, उतरना तो वहाँ के बच्चों की रग रग में रचा बसा है। आज कितने विख्यात खिलाड़ी गाँव से ही आगे बढ़े हैं। उनको प्रोत्साहित करना तुम्हारी नैतिक ज़िम्मेदारी है। खेल संबंधी मार्गदर्शन देकर हमारा देश अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रगति कर सकता है। अपने गाँव को एक परिवार समझकर उसे विकसित करने का प्रयत्न करना होगा। तुम्हारी और मेरी समस्या का मूल कारण दिनों दिन बढ़ती आबादी, अशिक्षा और गरीबी है। दूसरे परिच्छेद में शहर अपनी और देहात की समस्या का कारण बता रहा है। वह कह रहा है कि दिनों दिन बढ़ती आबादी, अशिक्षा और गरीबी के कारण हमें ये सब देखना पड़ रहा है। शहर गाँव को विकसित होने का उपाय बता रहा है, जिससे गाँव का विकास हो सके। अगला परिच्छेद, मेरे यहाँ लोग रोज़गार की तलाश में आना कम कर दे। तुम गाँव वालों को सहकारिता का महत्व समझाओ। सहकारिता पर आधारित छोटे छोटे व्यवसाय तुम अपने यहाँ शुरू करवाओ, ताकि कृषि आधारित अनेक लघु उद्योग, फलोत्पादन, औषधीय वनस्पतियों की खेती, पशुपालन जैसे अनेक व्यवसाय शुरू किए जा सकते हैं। अरे देहात भाई, कितने भाग्यशाली हो कि तुम प्रदूषण मुक्त वातावरण में रहते हो। खुला खुला परिसर, न धुआँ, न वाहनों की चिल्लपो, हरे भरे पेड़, ये सब चीज़ें तुम्हारे पास है। रात में तारों भरा आसमान तो सवेरे उगते सूरज के दर्शन कितनी सहजता, सरलता से हो जाते हैं। हम तो इमारतों के जंगल में बदल गए हैं। खुला आसमान, बड़ा मैदान हमारे लिए कितने अनमोल एवं दुर्लभ हो गए हैं, ये तुम नहीं समझ सकते। तुम्हारे तहसील और क्षेत्र के लोगों को चाहिए कि वे अपने क्षेत्र का सर्वांगीण विकास करने के लिए अपने जनप्रतिनिधियों का सहयोग लें। तीसरे परिच्छेद में शहर अपनी और गाँव की तुलना कर रहा है। शहर गाँव से कह रहा है कि तुम बहुत भाग्यशाली हो जो तुम्हारे पास इतना खुला परिसर, हरे भरे पेड़ है, ना ही धुएँ का प्रदूषण होता है और ना ही वाहनों की आवाज़ें आती है। और यहाँ सारे जंगल शहर में इमारत में बदल गए हैं। शहर गाँव को प्रगति की ओर का मार्ग दिखा रहा है। शहर कह रहा है कि तुम अपने छोटे छोटे व्यवसाय शुरू करवाओ ताकि कृषि आधारित अनेक लघु उद्योग किए जा सके। अगला परिच्छेद, तुम्हारे यहाँ जो बच्चे विद्यालय में पढ़ रहे हैं, यदि अभी से उन्हें सही दिशा, उचित मार्गदर्शन दिया जाए तो वो भविष्य में वे ही हम सबकी व्यथा कम कर सकते हैं, वे ही हमारे आशा स्थान हैं।
मुझे पूरा विश्वास है कि उन पर अवश्य ध्यान दिया जाएगा। तुम्हारा अपना शहर। शहर Dehat से कह रहा है कि जो बच्चे अभी विद्यालय में पढ़ते हैं, यदि उन्हें सही मार्गदर्शन दिया जाए तो भविष्य में वो हमारी समस्या ज़रूर कम करेंगे।